दोस्तों वैसे तो सूर्ज कुमार यादव आजकल मुंबाई इंडियन्स के लिए रीर की हड़ी बने हुए हैं लेकिन एक समय ऐसा आया था जब यही सूर्ज कुमार यादव मुंबाई के लिए सबसे बड़े दुस्मन बन गए थे दोस्तों ये बात है साल 2015 में खेले गए मुंबाई इंडियन्स और कोलकाता नाय ट्रेडर्स के बीच एक मैच की जिसमें मुंबाई ने पहले बैटिंग करते हुए रोहिस सर्मा के सांदर अंठानवे रनों के पाड़ी के बदोलत केकेर को 179 रनों का लक्ष दिया इस लक्ष को देखकर सबको यही लग रहा था कि आस दोनों ही टीमों के बीच बहुत ही सांदर टक कर होगी और यह हो भी रहा था क्योंकि केके आर को मातर 48 गेंदों में 70 रनों की जरूरत होती है और यह रन उन गेंद बाजों के विरुद दे लेने थे जो डेट अभर में किसी भी बल्ले बाज को एक भी रन लेने के लिए पसी ने छुड़ा दे लेकिन तभी एंट्री वी सुझी कुमार यादव की और यहां से सुडिया ने बुमड़ा और मलिंगा की ऐसी दुलाई की कि जिसके बाड़े में किसी ने कलपना भी नहीं की होगी क्योंकि सुडिया यहां से मातर 20 गेंदों में 46 रन जर कर मैच को 18 अबर 3 गेंद में ही खत्म कर देते हैं वैसे दोस्तों आपके सबसे हर्दिक पांडिया और सुझी कुमार यादव में से कौन बेश ठीटर हैं कमेंट बॉक्स में अपना राय जरूर लिखें